आपको लिए चलेंगे प्रजेक्ट ववन जहां मुक्कमंत्री हेमन सुरेन ने आज वीडियो कॉन्फिरेंसिंग के जरीए संथाल के जन प्रतिनिद्यों के साथ बैटा की है और उसके बाद वो मीडिया को अब संबोधित करेंगे देखिए आज अज हमने संथाल प्रगाना प्रबंडल के हमारे जन परतिनिद्यी जितने भी है सभी लोगों से मैं वीडियो कॉन्फिरेंसिंग में था किसी दौरान केंदर सरकार मंत्री रेल मंत्री आदर्निय फिर उसके बाद आदर्निय दर्मेंद प्रधान जी इन लोगों का फोन आया था इस दौरान शाइद वो राए जाना चाहते थे परवासी मजदूर और शात्राओं को लेकर और बहर पसे जितनी भी लोगों है उनके जिसे बुले हमने कहां ये तो हम लगातार केंदर सरकार से हनुमती मांग रहे थे कि दिसान देश्ट हमें दिया जाए केंदर सरकार को ऐसी उपाय करे जिससे जो समाजिक प्रिशर था वो कम किया जा से हमने प्रथार मंत्र जी को पत्र भी लिखा था वीडियो कॉन्फरेंसिंग के वक्त जो हमारी पिछले दिनों हुआ था और मैंने यही सब पुरी चीजों को अंकित भी किया था और आज चाथ चात्राओं को मजदूरों को लाने की एक दिसा निर्देश राज सरकारों को प्राप्त हुआ है इसके लिए मैं प्रधान मंत्र जी को धन्यवाद देना जाए सर बच्चे आएंगे कैसे हैं बहुत बड़ा सवाल है वाई रोड जी आना है मजदूर है लाकों देखिए अभी तो दिसा निर्देश आया है कई सर्थों के साथ आया है इसमें भी कई चीजें हैं इस पर कुछ नियम काईदे बनाये जाएंगे केंद्र से भी सहयोग हम लेंगे क्योंकि पूरे देश के विविन छेत्रों में हमने सुरू से भी ये कहा है कि हम अकिले पूरे देश से मजदूरों को छाक्रों को नहीं ला पाएंगे राजसरकार सक्षम नहीं है अगर हम अपनी संसादनों का जो सिमित संसादन है क्योंकि हमारे पास कॉर्परेशन भी नहीं है प्रांसपोर्ट कॉर्परेशन भी नहीं है इसके वज़ा से अगर हम कोई विवस्ता करते भी हैं और जो दूर दराज में लोग भसे भी हैं, तो मुझे लगता है कि लाने ले जाने, वहां से मजदूरों को लाने में ही हमारा छे मेहना बित जाए है, इसलिए इस सब चीजे हम लोग आगे कैसे कारिक किये जाएंगे, इस पर हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, और इसके लिए प्रदादी कारियों को नुक्त भी कर दिया गया आज, नॉडरल ओफिशरों को, कि आज इस विशे पर आगे पूरी वर्थ प्लान तयार करें, और हमें अवगत कराएं, तो दनुशार आगे कारवाई की जाएंगे. हमारे पास डाटा है, और बहुत सारे मुझे जो जान, खबर भी आई है, आप लोग को भी खबर है इस बात की, कि कई बात, कई जगहों से, जैसे चात्रों को भी से, चात्रा, चात्राओं को लेकर, कई अभिभावत ने अपने बच्चों को लाने का आगरा भी क्या था, हमें पर्मिशन भी भागा, कि हमें पर्मिशन दिया जाए, हम अपने चात्राओं को लेकर आए, और ऐसी बनेगी, तो हम उन अभिभावों को अपने बच्चों को लाने का अनुमती भी देने की प्रक्रिया पर आगी बचारएंगे। कुछ कम हो सकता है, कुछ अधिक हो सकता है, इस रेज़ पर लोग बाहर ठसे हैं, और इसका भी आकलन होगा, कि लगभग बहुत सारी चीज़ें विगत दिनों में लोगों को कहां पर हैं, किस जगह पर हैं, लगभग लोगों को उनका जगह पहचान कर ली गई है, और हम लोग आगे का इसका कैसे उस जगह से लोगों को इभी गेड किया जा सके यह हम लोग प्यारी करें इसके लिए क्या कुछ आपको बताएंगे समय आने पर अभी तोड़ी देर पहले यह आदेस आया है अब इसके बाद हमारे पास क्या संसादन है कितने संसादन है इसका फुरा विवरनी विभाग के तरफ से भी आपको उपरब कराए जाएगा या फिर जब हम आपसे बात करेंगे, हम आपको पुरा विस्तित रुप से बताने के इस्तिती पर रहेंगे, तुकि अभी तो जब तक या ओर्डर आता, तब तक सारे पदादी करी अपने घर जा चुके। सर, एक महतपुल सवाल, रिम्स को लेकर है, रिम्स डिरेक्टर को लेकर है, सर, वो आपको की एस्तिती है, आपको निसीन देना है, क्या दिया है, सर के? या भी वो परपर है. देखिए, उनका मुझे जो जानकारी प्राप्त है, जो अनओफिशली, वो यह है कि साइद उनका चैन दूसरे संस्थान में हुआ है, और वो सरकार से अनुमती जा रहे हैं, क्यों वो यहां से जाएं, और चुकी सी बिच करोना का संकरमन आया है, और इसमें विभाग ने अपने तरीके से क्या करवाई की है, इसकी जानकारी अभी मुझे नहीं है, लेकिन हाँ यह बात है कि उन्होंने साइद जो उनकी चैन हुई है, वहां जाने के उन्होंने इच्छा जताई है.